Okay so guys welcome back to my new video. मैं अरविंद है, आप देख रहे हैं फ्रेंड्स। गाइस मैं सोच रहा था यार अभी लगभग एक साल बाकी है, दिसंबर का महीना चल रहा है 2022 एंड दिसंबर 2023 के अंदर यार दो बड़ी बड़ी मूवीज आने वाली है, दो बड़े बड़े superstars, mega star Bollywood industry Akshay Kumar versus Shah Rukh Khan. देखो यार वैसे देखा जाए तो आजकल एक्टर्स वर्सेस एक्टर्स ये चीजें कोई ध्यान देता ही नहीं। अब लोग ध्यान देते हैं कि कौन से डायरेक्टर की मूवी आ रही, कौन से डायरेक्टर के सामने आ रही। भाई सब आजकल आप भी जानते हो डायरेक्टर्स की वैल्यू, रिस्पेक्ट ज्यादा है एज कंपेयर टू एक्टर। अब कुछ पॉइंट्स के ऊपर यहाँ पे ध्यान देंगे कि यार क्या लगता है BADE Miyan Chote Miyan या फिर Dunki, किस मूवी की हाइप ज्यादा या फिर किस मूवी के लिए उम्मीदें ज्यादा है, क्योंकि फिलहाल के समय दोनों मूवीज का ट्रेलर टीजर आना बाकी है। सो इस कंपैरिजन को हम लोग देखने वाले हैं बजट के बेसिस पे, डायरेक्टर्स के बेसिस पे, किस मूवी के लिए एक्साइटमेंट ऑलरेडी ज्यादा है इनके अनाउंसमेंट के बाद से, किस मूवी की कास्टिंग मजबूत है एंड किस मूवी से यार फैंस को उम्मीदें ज़्यादा हैं, क्योंकि उसी मूवी के ऊपर चर्चाएं ज़्यादा हो रही हैं। तो इस चीज़ को देखते हुए सबसे पहले बात करते हैं अली अब्बास जफर, BADE Miyan Chote Miyan के डायरेक्टर। भाई साहब इनके बारे में कौन नहीं जानता, इन्होंने अपनी लाइफ के अंदर इतनी ज़्यादा शानदार blockbuster hit super hit movies the and इनकी मूवीज़ के अंदर आपको एक्शन, इमोशन, ड्रामा, कॉमेडी हर एक चीज़ का परफेक्ट कॉम्बिनेशन देखने को मिलता है जो ऑडियंस को चाहिए यार, और क्या चाहिए। वहीं दूसरी तरफ भाई साहब राजकुमार हिरानी एंड राजकुमार हिरानी कौन नहीं जानता यार, एक ऐसा डायरेक्टर जो सीरियस इश्यूज के ऊपर इतना जबरदस्त कॉमिक अंदाज के अंदर चीजें पेश करता है जिसको देखने के बाद लोगों का उस चीज को लेकर के नजरिया बदल जाता है। सो यहाँ पर भाई साहब तो मामला काफी जबरदस्त टक्कर वाला दिखाई दे रहा है। बात कर लेते हैं एक्टर्स को लेकर। भाई साहब एक्टर्स भी तो काफी जबरदस्त तरीके से एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं किसी मूवी के अंदर, एक्साइटमेंट, हाइप और जबरदस्त भाई साहब एक्टिंग का जलवा दिखाने के लिए। इसके लिए BADE Miyan Chote Miyan के अंदर आपको मिलने वाले Akshay Kumar, टाइगर श्रॉफ, Prithviraj Sukumaran. भाई साहब इनको कौन नहीं जानता, इनको लेकर के भाई साउथ इंडस्ट्री के अंदर लोगों के अंदर पागलपन फैला है। कहीं ना कहीं इनके आने से BADE Miyan Chote Miyan को भाई साहब काफी अच्छी तरीके से साउथ से भी एक जबरदस्त सपोर्ट मिलने की भाई साहब एक गारंटी लग रही है। और फीमेल लीड भी यहाँ पे काफी मजबूत है भाई साहब, sonakshisinha, manushichhillar, जो काफी अच्छे तरीके से सपोर्ट भाई साहब यहाँ पे दिखा सकते हैं, क्योंकि दोनों भी भाई साहब यहाँ पे एक्शंस परफॉर्म करने वाले हैं, सिर्फ मेल नहीं फीमेल्स भी यहाँ पे एक्शंस परफॉर्म करेंगे। भाई साहब आजकल इक्वलिटी का जमाना तो कहीं ना कहीं दोनों ही जबरदस्त एक्शंस करते हुए आपको देखेंगे। सेकंड तरफ भाई साहब यहाँ पे Dunki, जिसके अंदर शाहरुख खान है, तापसी पन्नू है, बोमन ईरानी एंड सुनने में आया भाई साहब विकी कौशल का भी एक एक्सटेंडेड कैमियो अपीयरेंस है, जो कहीं ना कहीं जबरदस्त एक्टर्स का भाई साहब भंडार दिखाई दे रहा है। तो कहीं ना कहीं चांसेस तो यहाँ पे दोनों तरफ काफी मजबूत है, लेकिन अब यहाँ पे पृथ्वीराज सुकुमारन के ऐड होने से साउथ की तरफ इसका एक जबरदस्त भाई साहब एक खिंचाव बढ़ेगा और कहीं ना कहीं फैंस के लिए, साउथ वाले फैंस के लिए इस मूवी के लिए भाई साहब एक्साइटमेंट बढ़ेगी। तो कहीं ना कहीं अच्छे खासे तरीके से वहां से उम्मीदें बढ़ जाती हैं ज्यादा। तो यहाँ पे भाई साहब BADE Miyan Chote Miyan काफी अच्छे तरीके से ऊपर की तरफ जा रहे हैं। इसी में एक इंपॉर्टेंट चीज तो बताना भूल ही गया भाई साहब, इन दोनों मूवीज के अनाउंसमेंट वीडियोस ऑलरेडी रिलीज हो चुके हैं, जिसके अंदर BADE Miyan Chote Miyan को 50 मिलियन से ज्यादा व्यूज दस महीने के अंदर है। एंड दूसरी तरफ अगर बात करते हैं Dunki भाई साहब 7.8 या फिर 9.8 मिलियन के आसपास इसको व्यूज मिले, सात महीने से ज्यादा हो गया, मतलब कहीं ना कहीं व्यूज के मामले में और पब्लिक के एक्साइटमेंट जो भी क्रेज वगैरह आप समझ सकते हो भाई साहब यहाँ पे BADE Miyan Chote Miyan को एज कंपेयर टू भाई साहब Dunki बहुत ज़्यादा है। इसका रीज़न ये भी हो सकता है कि BADE Miyan Chote Miyan एक नाम ऐसा है जो अपने आप में काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से ऑडियंस को अट्रैक्ट कर सकता है। भाई शानदार जोड़ी गोविंदा और अमिताभ बच्चन के लोग याद रखते हैं एंड कहीं ना कहीं उसका नाम का फायदा इस मूवी को काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से होगा। ऊपर से बाकी के एक्टर्स तो हैं यहाँ पे नाम को और ज़बरदस्त तरीके से रोशन करने के लिए, ऊपर से अली अब्बास जफर तो है ही। सो कहीं ना कहीं छोटे मोटे पॉइंट्स है जो यहाँ पे थोड़े से ज़्यादा जाते हुए दिखाई दे रहे BADE Miyan Chote Miyan केस में। दूसरी तरफ अगर बात करते हैं Dunki, तो Dunki का जैसे मैंने आपको बताया कि एक्टर्स हैं काफ़ी मजबूत हैं, लेकिन यहाँ पे कोई ऐसा एक्टर नहीं है जो किसी और इंडस्ट्री के लोगों को ज़बरदस्त तरीके से अट्रैक्ट कर पाए। मीन्स कहीं ना कहीं अगर Dunki चलती है सो बॉलीवुड से ज़्यादा यहाँ पे उम्मीदें ये लोग रखेंगे, बॉलीवुड की ऑडियंस से ज़्यादा उम्मीदें रखेंगे, हिंदी ऑडियंस से ज़्यादा उम्मीदें रखेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं साउथ के अंदर इसको थोड़ा सा प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है। एंड जिस तरह से भाई साहब इसके अनाउंसमेंट वीडियोस के ऊपर लोगों का रिएक्शन आया था, कहीं ना कहीं थोड़ा सा मुश्किल भरा दिखाई दे रहा है। कहीं ना कहीं इसको टीजर और ट्रेलर काफी दमदार बनाना पड़ेगा। अब फाइनली धीरे धीरे बात कर लेते हैं इनके बजट्स के ऊपर। भाई साहब दोनों मूवीज का बजट यहाँ पे प्रॉपर तरीके से सामने आया नहीं, लेकिन कहीं ना कहीं जो खबरें हो रही है, जिस तरह से भाई साहब इनकी मूवीज के रिलेटेड अपडेट्स आ रही है, यहाँ पे बात मान के चलो कि हाँ दोनों मूवीज के बजट लगभग सौ करोड़ से डेढ़ सौ करोड़ के आसपास है। दोनों ही बहुत बड़े बजट की फिल्म है। सो गाइस फिलहाल के टाइम पे इन्हीं कुछ चीजों को ध्यान में रखने के बाद आप एक थोड़ा सा अंदाजा लगा सकते हैं, थोड़ी सी चीजें आप समझ सकते हैं कि हाँ भाई कुछ मामलों के अंदर यहाँ पे Dunki मूवी थोड़ा सा पीछे है, लेकिन यहाँ पे BADE Miyan Chote Miyan का क्रेज और ऊपर से अगर आप चेक भी करोगे तो कहीं ना कहीं ज्यादा खबरें ज्यादा बातों में भाई साहब यहाँ पे BADE Miyan Chote Miyan का जिक्र होता है। एंड इसी वजह से BADE Miyan Chote Miyan का हाइप एक्साइटमेंट जो भी आप समझ सकते हैं ज़्यादा है एज कंपेयर टू Dunki. फिलहाल के टाइम पे एक साल पहले की बात बता रहा हूँ, अब डिपेंड करता है इनके टीजर ट्रेलर के ऊपर क्या माहौल बनता है, क्या भाई साहब यहाँ पे BADE Miyan Chote Miyan का टीजर ट्रेलर भी इतना दमदार होगा कि यहाँ पे उम्मीदें बरकरार रखेगा या फिर Dunki आगे आएगी। आपको लगता है प्लीज कमेंट करना, आप किस मूवी के लिए ज़्यादा एक्साइटेड प्लीज कमेंट करना। और आगे चल करके नई वीडियोस बनाएंगे तो वहाँ पे कुछ नई चीज़ें ऐड करेंगे। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं बाय।